हाय एवरीवन, तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, आज के इस वीडियो में जीएसटी टैक्स पेयर्स के लिए तीन बहुत ही बड़ी अपडेट्स हैं, जहां जीएसटी टैक्स पेयर्स को एक बार फिर से कई बड़ी राहत दे दी गई है। और जीएसटी की इन लेटेस्ट अपडेट से रिलेटेड आप सभी के स्क्रीन पर है यह Press Release, जिसे कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की तरफ से 29 अगस्त 2021 को इशू किया गया है। साथ ही जीएसटी की इन बड़ी अपडेट से रिलेटेड अलग-अलग नोटिफिकेशन भी इशू किए गए हैं, जिन्हें आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, इन सभी अपडेट्स को आप यदि एक जगह अच्छे से समझना चाहते हैं तो आप इस Press Release को रेफर करें। तो आइए एक एक करके जीएसटी की इन सभी बड़ी और राहत भरी अपडेट्स को आसान शब्दों में समझते हैं। फ्रेंड्स, सबसे बड़ी और पहली अपडेट है पेंडिंग GST Returns पर एप्लीकेबल Late fees से रिलेटेड gst amnesty scheme को लेकर, जहां एक बार फिर पेंडिंग GST Returns पर एप्लीकेबल gst amnesty scheme को एक्सटेंड कर दिया गया है, जहां जुलाई 2017 से अप्रैल 2021 के टैक्स पीरियड से रिलेटेड पेंडिंग GSTR 3B के नॉन फाइलिंग पर एप्लीकेबल कम की हुई Late fees की इस gst amnesty scheme को एक बार फिर से 31 अगस्त 2021 से लेकर 30 नवंबर 2021 तक के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है, यानी कि तीन और महीनों का समय दे दिया गया है, जहां निल रिटर्न्स को केवल पाँच सौ रुपये और अदर देन निल रिटर्न्स पर केवल हज़ार रुपये देकर पेंडिंग GST Returns की फाइलिंग को आप अपडेट कर सकते हैं, वरना इसके बाद दस हज़ार रुपये तक पर रिटर्न देने पड़ सकते हैं। फ्रेंड्स, इस अपडेट से रिलेटेड नोटिफिकेशन है नोटिफिकेशन नंबर 33 डेटेड 29 अगस्त 2021। इसके बाद फ्रेंड्स, नेक्स्ट जो अपडेट है वह मोस्ट अवेटेड और बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है, जिसको लेकर बहुत से जीएसटी टैक्स पेयर्स और टैक्स हाउस की तरफ से कई रिप्रेजेंटेशन दी गई थी, जिन्हें गवर्नमेंट ने कंसीडर किया है। और यह update application for revocation of cancellation of registration की एक्सटेंडेड टाइमलाइन को लेकर है। फ्रेंड्स, मैं इस अपडेट को सरल भाषा में आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो समझिएगा। सबसे पहले सेक्शन 29 2B और सेक्शन 29 2C को आपको समझना है, जहां सेक्शन 29 2B ऐसे पर्सन से रिलेटेड है जिन्हें सेक्शन 10 के अंडर टैक्स पे करने की रिक्वायरमेंट है, पर उन्होंने लगातार तीन टैक्स पीरियड्स के रिटर्न्स को फाइल नहीं किया है, जबकि सेक्शन 29 2C ऐसे बाकी सभी पर्सन से रिलेटेड है जो कि इस सेक्शन 29 2B में कवर नहीं होते हैं और उनके द्वारा लगातार छह महीनों के GST Returns फाइल नहीं किए गए हैं। तो यदि सेक्शन 29 2B या फिर section 29 2C of the CGST act के अंडर जीएसटी रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया है और आप कैंसिल्ड जीएसटी रजिस्ट्रेशन को वापस लेना चाहते हैं, जिसके लिए आपको रिवोकेशन एप्लीकेशन को फाइल करना होगा और उसकी टाइमलाइन जहां 1 मार्च 2020 से लेकर 31 अगस्त 2021 तक थी, तो उसे 30 सितंबर 2021 तक एक्सटेंड कर दिया गया है, यानी कि एक और महीने का समय एक्स्ट्रा दिया गया है, जहां आप इस ड्यू डेट के बीच पड़ रही अपनी कैंसिल्ड जीएसटी रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड रिवोकेशन एप्लीकेशन को फाइल कर सकते हैं। इस अपडेट से रिलेटेड नोटिफिकेशन है notification number 34 dated 29 अगस्त 2021।
इसके बाद फ्रेंड्स जो नेक्स्ट अपडेट है वह कंपनी जीएसटी फाइलर्स के लिए है, जहां कंपनी फाइलर्स अपने GSTR 3B, GSTR 1, GST IFF की फाइलिंग के दौरान डिजिटल सिग्नेचर सर्टिफिकेट यानी कि डीएससी की जगह इलेक्ट्रॉनिक वेरिफिकेशन कोड यानी कि ईवीसी को यूज कर सकते हैं इकतीस अक्टूबर 2021 तक। फ्रेंड्स इस अपडेट से रिलेटेड नोटिफिकेशन है नोटिफिकेशन नंबर 32 डेटेड 29 अगस्त 2021। तो प्लीज़ लास्ट टाइम तक आप वेट ना करें और इन बड़ी राहत भरी स्कीम्स का फ़ायदा उठाएं। तो फ्रेंड्स यह थी जीएसटी से रिलेटेड टैक्स पेयर्स के लिए तीन बहुत ही बड़ी अपडेट्स। अगर आपके मन में कोई भी सुझाव या सवाल है तो आप अपनी क्वेरी या सजेशन को कमेंट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको इस वीडियो से हेल्प मिली होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छा और हेल्पफुल लगा है तो इस वीडियो को लाइक करें, औरों के साथ भी इस वीडियो अपडेट को शेयर करें। जीएसटी इनकम टैक्स से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट्स और एजुकेशनल ट्यूटोरियल्स को देखने के लिए हमारे चैनल Expert Infomedia को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you very much for watching this video. जय हिंद।